नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज हम देखेंगे मध्य प्रदेश का गठन। मध्य प्रदेश के गठन को हम समझेंगे, कोशिश करेंगे इसी चैनल में पूरा हो जाए। मैक्सिमम लोगों को ये पता होगा मध्य प्रदेश का गठन उन्नीस सौ छप्पन में हुआ था और लाल बहादुर ओ सॉरी जवाहरलाल नेहरू ने इसका नाम दिया था मध्य प्रदेश, और कौन से सन में कौन सा ज़िला बना ये वो। पर ये सब क्यों हुआ हम थोड़ा सा बेसिक, थोड़ा सा डीप में समझेंगे। आ, जिसको लिखना लिख सकते हैं, बाकी थोड़ा सा समझेंगे हम शुरू से, ठीक है। तो ये गठन की ज़रूरत क्यों पड़ी, ये सब क्यों हुआ, थोड़ा सा वहाँ से समझेंगे। उन्नीस सौ सैंतालीस उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले राज्य बिल्कुल नहीं थे, ठीक है। उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले कोई राज्य नहीं था। फिर आज़ादी के बाद उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद भारत को चार भागों में बांटा गया, चार पार्ट में बांटा गया, ठीक है। ए, बी, सी और डी, चार भागों में इस तरह भारत को बांटा गया। इनमें से मध्य प्रदेश इन तीन भागों का हिस्सा था। मध्य प्रदेश इन तीन भागों में मतलब हिस्सा था मध्य प्रदेश का। उसके बाद उन्नीस सौ अड़तालीस में भाषा के आधार पर राज्य बनाने की मांग की गई। किसके द्वारा? जनताओं के द्वारा। मतलब आज़ादी के जस्ट एक साल बाद उन्नीस सौ अड़तालीस में अलग अलग राज्य बनाने की बात की गई। इसके लिए उस समय की सरकार ने एक आयोग बनाया था। ये मैं थोड़ा सा इसलिए समझा रहा हूँ आपको ताकि आपकी लिंक बन जाए कि उन्नीस सौ छप्पन में मध्य प्रदेश का गठन क्यों हुआ और क्या जरूरत पड़ी थी, किस लिए मध्य प्रदेश के गठन की जरूरत पड़ी थी। उन्नीस सौ अड़तालीस में जब भाषाओं के आधार पर जब राज्य बनाने की बात की गई तो उस समय सरकार ने एक आयोग बनाया था। आयोग का नाम क्या था? आयोग का नाम था भाषाई प्रांत आयोग। तत्कालीन सरकार ने एक आयोग बनाया था, भाषाई प्रांत आयोग। ये आयोग बना था जून उन्नीस सौ अड़तालीस में आयोग बनाया गया था। किस लिए? भाषा के आधार पर राज्य का गठन करने के लिए। इसके अध्यक्ष जो थे, अध्यक्ष का नाम आप थोड़ा सा ध्यान रख लेना, अध्यक्ष का नाम था एस के धर। इस आयोग के जो अध्यक्ष थे उनका नाम था एस के धर। इन्होंने इनकी रिपोर्ट जब पेश की तो इनकी रिपोर्ट के आधार पर राज्य नहीं बनाए जा सकते, भाषा के आधार पर राज्य बिल्कुल भी नहीं बनाए जा सकते, प्रशासनिक आधार पर बनाए जा सकते हैं। इनकी रिपोर्ट में क्या दिया गया कि भाषा के आधार पर आप राज्य नहीं बना सकते, आप प्रशासनिक आधार पर राज्य बना सकते हो, मतलब शासन के द्वारा आप राज्य बना सकते हो। दोबारा मांग पर, जनता की दोबारा मांग पर एक और आयोग बनाया गया, उसका उसका नाम था, देखो पहले आयोग का नाम था भाषाई प्रांत आयोग, तो दूसरी आयोग का नाम क्या होगा? सिंपल है, ये याद करने का एक तरीका बता रहा हूँ मैं, एक ट्रिक बता रहा हूँ। अन्य भाषाई अन्य भाषाई प्रांत आयोग। जो अगला बना इसके जस्ट बाद जो दोबारा एक दोबारा मांग पर, जनता की मांग पर एक आयोग बनाया गया, उसका नाम था अन्य भाषाई प्रांत आयोग। ये बना था उन्नीस सौ अड़तालीस में पहला वाला, तो ये बना था दिसंबर उन्नीस सौ अड़तालीस। ये जून में बना था, ये दिसंबर में बना था उन्नीस सौ अड़तालीस, अन्य भाषाई प्रांत आयोग। ये इतना मतलब इम्पोर्टेंट नहीं है, जिसको डीप में पढ़ना है पढ़ सकता है। बाकी ये मैं इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपको थोड़ा सा लिंक बन जाए कि ये मध्य प्रदेश के गठन की जरूरत क्यों पड़ी और ये सब क्यों हुआ। ठीक है, इस अन्य भाषाई प्रांत अन्य भाषाई प्रांत आयोग को एक और नाम से भी जाना जाता था, जे वी पी, जे वी पी आयोग, क्योंकि इसमें तीन लोग शामिल थे, जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल और पट्टाभी सीतारमैया। ठीक है, ये तीन लोग इसमें इस आयोग में शामिल थे, जिसके अध्यक्ष थे जवाहरलाल नेहरू। इस आयोग के अध्यक्ष कौन थे? जवाहरलाल नेहरू। ठीक है, इस आयोग ने भी, जे वी पी कमेटी ने भी भाषा के आधार पर राज्य बनाने से इनकार कर दिया। भाषा के आधार पर राज्य बनाने से इनकार कर दिया। ठीक है, इस वाली कमेटी ने भी भाषा के आधार पर राज्य बनाने से मना कर दिया। ठीक है, जे मद्रास प्रांत के नेता पोट्टी श्री रामल्लू ने मद्रास का मद्रास में आमरण अनशन शुरू कर दिया। इसके बाद मद्रास में उन्होंने आमरण अनशन शुरू कर दिया, किस लिए? अलग राज्य बनाने के लिए। ठीक है, मद्रास मतलब पुराना तमिलनाडु का पुराना नाम है मद्रास। उन्होंने एक आमरण अनशन शुरू कर दिया उसके नेता ने। इस दौरान वो लगभग तीन से चार दिन तक उनका आमरण अनशन चलता रहा और उनकी उसके बाद डेथ हो गई। इस घटना के बाद वहाँ की जनता ने इसका इतना विरोध किया कि वहाँ पर जवाहरलाल नेहरू जो उस समय के पी एम थे, उनको वहाँ पर दौरा करने जाना पड़ा। मद्रास प्रांत की यात्रा करने के लिए उनको जाना पड़ा। जनता के प्रेशर से, मतलब वहाँ के जो जनता थे उनकी प्रेशर से उन्नीस सौ बावन में एक राज्य बनाना पड़ा। उस राज्य का नाम था आंध्र प्रदेश। ठीक है, उस जनता के प्रेशर में आकर जवाहरलाल नेहरू जी को, पी एम जवाहरलाल उस समय प्रधानमंत्री थे वो, उनको वहाँ पर एक आंध्र प्रदेश अलग से राज्य बनाना पड़ा। उनकी उनकी घोषणा कर दी उन्होंने। उन्नीस सौ बावन में उसकी घोषणा हुई थी और उन्नीस सौ तिरपन में आंध्र प्रदेश मतलब भारत का पहला प्रथम राज्य बन गया। उन्नीस सौ तिरपन में भारत का फर्स्ट राज्य किसके आधार पर? भाषा के आधार पर। कौन सा बना?
आंध्र प्रदेश। ठीक है, ये मैं ऐसे थोड़ा रफ समझा रहा हूँ, मेरे राइटिंग पे फोकस मत करना, ठीक है, आपको बस एक लिंक बनाने के लिए मैं बता रहा हूँ। इसके बाद दूसरे क्षेत्र वालों ने भी इसका अपोज किया। उन्होंने बोला कि जब आंध्र प्रदेश बन सकता है, एक अलग राज्य बन सकता है भाषा के आधार पर, तो दूसरे राज्य क्यों नहीं बन सकते। उन्नीस सौ तिरपन में जब आंध्र प्रदेश बना तो दूसरी जनताओं ने भी, दूसरे नेताओं ने भी, जो लोकल नेता थे अपने अपने क्षेत्र के, उन्होंने भी विरोध किया कि यार ये राज्य बन सकता है तो दूसरे दूसरी जगह राज्य क्यों नहीं बना सकता। ठीक है, तो उन्नीस सौ तिरपन में सरकार ने एक आयोग बनाया, एक अलग से आयोग बनाया, राज्य पुनर्गठन आयोग। ये थोड़ा सा देख लेना सन इसका और कौन सा आयोग बना था, ये थोड़ा सा इम्पोर्टेंट देख लेना। इसके जो अध्यक्ष बनाए गए थे, अध्यक्ष थे उसके फजल अली साहब। कौन थे इसके अध्यक्ष? फजल अली साहब। ये आ, उस समय सुप्रीम कोर्ट से रिटायर हुआ होके, मतलब रिटायर जज थे सुप्रीम कोर्ट के, तो इनको उनका अध्यक्ष बना दिया गया था। ठीक है, ये थोड़ी इसमें एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी देते जा रहा हूँ ताकि आपके अनकॉन्शियस माइंड में बनी रही इन्फॉर्मेशन। इनके साथ दो सदस्य और थे इस आयोग में, इनके साथ दो सदस्य और थे। एक थे आपके के एम पणिकर, दूसरे थे हृदय नाथ कुंजरू। ये दो सदस्य और थे राज्य पुनर्गठन आयोग में फजल अली साहब के साथ में, के एम पणिकर और हृदयनाथ कुंजरू। यहाँ से मध्य प्रदेश का कार्यक्रम स्टार्ट होता है। अब यहाँ से मध्य प्रदेश का जो एक शब्द बना था, ये जो मध्य प्रदेश अस्तित्व में आना लगा था, यहाँ से आपका कार्यक्रम उसका स्टार्ट होता है। ठीक है, इस आयोग ने उन्नीस सौ तिरपन में गठन, इस आयोग का उन्नीस सौ तिरपन में गठन हुआ। इसने उन्नीस सौ पचपन में अपनी रिपोर्ट दे दी। उन्नीस सौ तिरपन में गठन हुआ, उन्नीस सौ पचपन में इसने इसकी रिपोर्ट दे दी। ठीक है, इसने बोला कि भाषा के आधार पर भारत में सोलह राज्य बनाए जा सकते हैं और तीन केंद्र शासित प्रदेश यूनियन टेरिटरीज बनाई जा सकती है। ठीक है, यह बनाना होगी इसके रिपोर्ट के अनुसार। सरकार ने क्या किया, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को उन्होंने चौदह राज्य की दी थी, सोलह राज्य की दी थी, पर शासन ने क्या किया, चौदह राज्य बना डाले और छह यूनियन टेरिटरीज केंद्र शासित प्रदेश बना डाले भाषा के आधार पर। ठीक है, यहाँ तक आगे समझो सबको। इन चौदह राज्यों में आपका मध्य प्रदेश भी शामिल था। ये चौदह राज्य बने उन्नीस सौ छप्पन में, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में, इसमें आपका एमपी भी शामिल था। ठीक है, यहाँ से अब हम एमपी के बारे में पढ़ना शुरू करेंगे। ठीक है, अभी चौदह राज्यों में दूसरे राज्य बने थे। <clears throat> अगर आप चाहो तो थोड़ा सा देख सकते हो, आ, दो मिनट देख लो। थोड़ा सा मैप बनाना पड़ेगा एमपी का, थोड़ा सा मैप को फोकस मत करना, ऐसे ही मैं थोड़ा सा रफ बना देता हूँ समझाने के लिए आपको। हम्म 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 गलत बन गया है तो थोड़ा सा इस तरह से इंडिया का अपन एक मैप बना लेते हैं, रफ मैप, ताकि आपको थोड़ा सा समझा सकूँ मैं। ठीक है, तो चौदह राज्य जो थे उसमें एक अपना मध्य प्रदेश था, बाकी के तेरह राज्य कौन कौन से थे वो हम देख लेते हैं। यहाँ कौन सा था आपका, जम्मू कश्मीर बना था। सबसे पहले हम एमपी बना लेते हैं, थोड़ा वो आपको बताने में ठीक रहेगा। मध्य प्रदेश का थोड़ा सा इस तरह से है, ये मध्य प्रदेश का मैप है। ये एक एमपी हो गया, एक जम्मू कश्मीर हो गया, एक आपका यहाँ हो गया पंजाब, यहाँ पे लगभग हो गया आपका राजस्थान, ये हो गया आपका मुंबई, मुंबई को उस टाइम बम्बई बोलते थे। इसके बाद ये हो गया आपका मैसूर, यहाँ पर था आपका केरल, और यहाँ पर था आपका मद्रास जो आपका पहला राज्य बना था। यहाँ पर था आपका आंध्र प्रदेश, ये उड़ीसा, ये यूपी, यहाँ पर लगभग बिहार, यहाँ पश्चिम बंगाल, और यहाँ पर लगभग था आपका असम। ये चौदह रा, चौदह राज्य थे। एक बार गिनती कर लीजिए आप, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह और एक ये चौदह, ये आपके चौदह राज्य हो गए थे। अब छः केंद्र शासित प्रदेश केंद्र शासित प्रदेश भी थे, यूनियन टेरिटरीज भी थी इसमें। यहाँ पर था आपका हिमाचल प्रदेश, यहाँ पर लगभग था आपका दिल्ली, यहाँ पे यहाँ पे था आ, लक्षद्वीप बोलते हैं जिसको लक्काद्वीप बोलते थे उस समय, अभी लक्षद्वीप लिख रहा हूँ मैं। एक दो तीन और तीन और थी यूनियन टेरिटरीज। एक यहाँ पर था अंडमान निकोबार आइलैंड, अंडमान निकोबार आइलैंड। यहाँ पर था आपका त्रिपुरा, इस जगह पे था त्रिपुरा, और यहाँ पर लगभग था आपका मणिपुर। एक दो तीन चार पाँच छः, ये उस समय के चौदह राज्य और छः केंद्र शासित प्रदेश थे। यहाँ तक समझ में आ गया आपको। सैंतालीस के बाद, आज़ादी के बाद जब भारत चार बाट में बाटों पार्टों में बटा हुआ था, तो वो जो पार्ट थे वो हम थोड़ा सा देख लेते हैं। भारत को जो बांटा था ए बी सी डी, यहाँ पर वापस से हमको भारत का नक्शा बनाना पड़ेगा। हम ठीक है, थोड़ा सा देख लीजिए, रफ मैप थोड़ा सा हम बना लेते हैं, क्या है इसमें। ये हिस्सा हमारा, मैप को ज़्यादा थोड़ा ध्यान मत देना, आपको समझाने के लिए बनाया मैंने। यहाँ पर आप देख लीजिए, जो हमारा एक मध्य प्रदेश बना देता हूँ मैं अंदर, ठीक है, ये हमारा थोड़ा कुछ इस तरह मध्य प्रदेश दिखता है। अब इसको जब चार भागों में बांटा गया था भारत को, तो हम थोड़ा देख लेते हैं कौन कौन से भाग थे। ये आपका था बी पार्ट, ये ए पार्ट, ये सी पार्ट, और यहाँ पर था हमारे बीच में भोपाल स्वतंत्र रियासत, ठीक है, स्वतंत्र रियासत थी उस समय उन्नीस सौ सैंतालीस का समय। अब थोड़ा सा मैं बताऊंगा आपको, थोड़ा डिटेल में थोड़ा सा देख लेना आप, एक बार देख ही लो, नोट करने की ज़रूरत नहीं है, नोट करना चाहो तो नोट कर लेना पॉज कर करके। इस पठार को, इस पार्ट को हम बोलते थे मध्य भारत का पार्ट। शुरू से देखते हैं, स्टार्टिंग से देखते हैं। पार्ट ए को बोला जाता था सेंट्रल प्रोविंस एवं बरार प्रदेश, मध्य जिसको बोलते हैं मध्य प्रांत। सेंट्रल प्रोविंस का मतलब ही मध्य प्रांत होता है, प्रांत, सेंट्रल प्रोविंस एवं बरार प्रदेश जिसको बोला जाता था। बी को बोलते थे मध्य भारत और सी को हम बोलते थे विंध्य प्रदेश, ठीक है। ये आपका भोपाल जो एक स्वतंत्र रियासत थी आपकी। अब यहाँ पर तीनों जो पार्ट है इनकी अलग अलग राजधानी राजधानियाँ भी थी। पार्ट ए की जो राजधानी थी पार्ट ए की जो राजधानी थी, इसकी राजधानी थी नागपुर। ए की राजधानी नागपुर मानी जाती थी। सी की राजधानी थी आपकी रीवा, रीवा इसकी राजधानी थी। अब रही पार्ट बी, बी में दो राजधानी थी, एक ग्रीष्मकालीन एक शीतकालीन, ऐसे कुछ बताते हैं, ग्वालियर और इंदौर। आपने बहुत सारे बुक्स में देखा होगा कि छः महीने ये छः महीने ऐसी राजधानी थी, पर नहीं, ऐसा नहीं है। इसका रेशियो था पाँच रेशियो सेवन का रेशियो था। वो क्यों था मैं बताऊंगा। सात महीने ये रहेगी, पाँच महीने राजधानी ये रहेगी। वो क्यों रहेगी वो भी मैं आपको बताऊंगा आगे। भोपाल एक स्वतंत्र रियासत थी, थोड़ा भोपाल का समझ लेते हैं। उन्नीस सौ उनपचास में भारत में शामिल हुई। उन्नीस सौ सैंतालीस तक तो ये अलग, उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ उनपचास तक ये अलग रही, पर उन्नीस सौ उनपचास में ये भारत में विलय कर लिया इसने, भारत में ऐड हो गई है। ठीक है। अब जो पार्ट बी की जो मैं बता रहा था, वो छः सौ छः का जो बता रहा था, वो कुछ इस तरह है कि जो ग्वालियर है, ग्वालियर को राज प्रमुख, यहाँ का राज्य प्रमुख बनाया गया था, ग्वालियर ग्वालियर राजधानी को। पार्ट बी का जो ग्वालियर वाला हिस्सा था, जो ग्वालियर जो राजधानी थी इसकी, इसको इन्होंने राज प्रमुख किसको बनाया था वहाँ पर। यहाँ पर भी सिंधियाओं का राज्य था, यहाँ पर होलकर होलकर राजाओं का राज्य था, होलकर शासन का राज्य था, इसलिए इनको दोनों को राजधानी बनाना तो जरूरी है, पर राज प्रमुख वहाँ पर बना दिया था सिंधिया परिवार से। जो राज प्रमुख थे वो थे जीवाजी राव सिंधिया। ठीक है। और उपराज प्रमुख, उपराज प्रमुख आपके कौन थे यहाँ पर? यशवंत राव होलकर। समझ गए सात रेशो पाँच का, पाँच रेशो सात का क्या मैटर है। ठीक है, लगभग लगभग मैंने इतना आपको समझा दिया कि तीन पार्ट में डिवाइड हुए, फिर ऐसा ये, फिर मध्य प्रदेश का गठन हुआ आपके। अब यहाँ से इतना तो चलो हमने सब सीख लिया। अब यहाँ से हम समझते हैं, हम सन उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ उनपचास तक आ गए। ये हमने सब पढ़ लिया कि कैसे क्या राजधानी बनी, कैसे क्या राज्य बने। उन्नीस सौ उनपचास में जब चौदह राज्य बने थे उसमें मध्य प्रदेश बना। अब हम उन्नीस सौ उनपचास में उन्नीस सौ छप्पन में चलते हैं। ये आपकी एक लिंक बनाने के लिए मैंने इतना समझाया था।
अब यहाँ से शुरू होता है mp ka gathan, जो आप बुक्स में देखते हो, डायरेक्ट नोट्स बनाते हो उसका, वो अब शुरू होता है। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को मध्य प्रदेश का गठन हुआ, ठीक है। किसके आधार पर? भाषा आधार पर, ठीक है। समिति कौन सी? समिति मैंने आपको बताई दी थी, राज्य पुनर्गठन आयोग समिति, जिसके अध्यक्ष आपके फजल अली थे, फजल अली साहब थे, ठीक है, ठीक है यहाँ तक। अब भाषा के आधार पर एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को जब मध्य प्रदेश का गठन हुआ, उस समय यहाँ पर तिरतालीस जिले और आठ आठ संभाग थे, तिरयालीस जिले और आठ संभाग थे यहाँ पर, ठीक है। मध्य प्रदेश का नाम आपको पता ही होगा किसने दिया होगा, मध्य प्रदेश इसका नाम किसने दिया? उस समय के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने दिया, नेहरू जी ने इसका नामकरण किया था, ठीक है। अब यहाँ तक संख्या याद रखना, ये आपकी संख्या अभी तक की है, ठीक है, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। अब उन डायरेक्ट अपन चलते हैं उन्नीस सौ बहत्तर पे। उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ बहत्तर के पीछे क्या है? दो है, तो यहाँ पर आपके दो जिले बनाए गए, भोपाल और राजनांदगांव। भोपाल सबने सुना है, ये कुछ कुछ लोगों ने सुना होगा, कुछ कुछ ने नहीं सुना होगा। क्यों? क्योंकि अब ये वर्तमान में छत्तीसगढ़ में है, ठीक है, ये मध्य प्रदेश में नहीं है, भोपाल है मध्य प्रदेश में, ठीक है। अब ये जो भोपाल है ये उन्नीस सौ बहत्तर में जिला बना, तो इसके पहले क्या था? इसके पहले ये ऐसा था कि उन्नीस सौ छप्पन से लेके बहत्तर तक ये सीहोर जिले की तहसील हुआ करती थी। क्या हुआ करती थी? ये तहसील हुआ करती थी। यहाँ तक हमारे कितने जिले हो गए? तिरतालीस ये और आठ संभाग थे। अब यहाँ पर पैंतालीस जिले हो गए। काउंट करते चलना, थोड़ा सा मैंने नीचे कर दिया, आपको शायद दिखा नहीं होगा, पर बोल दो सबको, बोल आवाज़ सबको आ रही होगी। यहाँ तक देखा था हमने। बहत्तर के पीछे क्या है? दो। दो से एक ट्रिक है, मतलब मैंने अपने हिसाब से पढ़ने के हिसाब से बनाई थी जब मैं पढ़ रहा था, तो दो है तो भोपाल और राजनांदगांव। राजनांदगांव हमने नहीं सुना है, भोपाल सुना है, तो भोपाल अभी वर्तमान में है, ये मध्य प्रदेश में, ये छत्तीसगढ़ में विलय हो गया, ठीक है। अब उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ बहत्तर तक भोपाल था क्या? जब भोपाल बहत्तर बना तो उसके पहले क्या था? ये सीहोर जिले की एक तहसील हुआ करती थी, ठीक है। यहाँ तक हमारे कितने जिले हो गए? पैंतालीस जिले कंप्लीट।
I hope आपको समझ में आ रहा होगा। थोड़ा कमेंट में मुझे रिएक्शन भी देना, क्या कमी है मेरे समझाने में और कैसे क्या समझाना चाहिए वो सब मुझे थोड़ा सा बताना। अरे ठीक है, इसके बाद उन्नीस सौ बहत्तर में हमने देखा था। इसके बाद दो जिले बने, भोपाल और राजनांदगांव। इसके बाद पैंतालीस जिले तक हो गया था। अब उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ बहत्तर के बाद डायरेक्ट आ गया हमारा उन्नीस सौ तिरासी, नाइनटीन एटी थ्री। कैसे याद रखना है सन इसका? इसका सन भी एक ट्रिक है। नाइनटीन सेवेंटी टू में टेन प्लस का नाइनटीन एटी टू, एक बढ़ा तो नाइनटीन एटी थ्री। ठीक है यार, थोड़ा तो हमें अपने हिसाब से जजमेंट लगाना पड़ेगा पढ़ाई करने के लिए, थोड़ा सा अपने हिसाब से आपको तुक्का बिठाना पड़ेगा दिमाग में बैठने के लिए। ठीक है, सबसे पहले उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ छप्पन के बाद बहत्तर, बहत्तर के बाद तिरासी। तिरासी में यहाँ पर जिला पुनर्गठन आयोग बना। उन्नीस सौ तिरासी में एक आयोग बना, इसका नाम था जिला पुनर्गठन आयोग। एक जो पहले बना था फजल अली की अध्यक्षता में, वो था राज्य पुनर्गठन आयोग। कंफ्यूज मत होना, ये राज्य बनाने के लिए राज्य पुनर्गठन आयोग, उसके तहत मध्य प्रदेश का गठन हुआ। अब जिलों को बना, बनाने के लिए जिला पुनर्गठन जिला पुनर् जिला पुनर्गठन आयोग बना उन्नीस सौ तिरासी में। ठीक है, जिला पुनर्गठन आयोग बना उन्नीस सौ तिरासी में। किसकी अध्यक्षता में? बी आर दवे या दुबे, बी आर दुबे लिख देते हैं, ये इनके अध्यक्ष थे यहाँ पर। ठीक है, इनकी सिफारिश पर, ये जो आयोग था इनकी सिफारिश पर पच्चीस मई को, तारीख याद रख लेना तो ठीक रहेगा, नाइनटीन एटी थ्री में बनाया ये आयोग। नाइनटीन एटी थ्री में कोई जिला विला नहीं बनाया, बस ये एक आयोग बना है, तो इसके लिए हमने याद रखा। इसकी सिफारिश पर पच्चीस मई नाइनटीन नाइंटी एट, पच्चीस मई नाइनटीन नाइंटी एट को दस नए जिले बने। कितने नए जिले बने? दस नए जिले बने। अब कैसे याद रखना है, नाइनटीन सेवेंटी टू में टू जिले बने, एटी थ्री में आपकी अध्यक्षता वो गठन किया, एक आयोग का गठन हुआ बी आर दुबे की अध्यक्षता में। इसके बाद सीधे आते हैं हम नाइनटीन नाइंटी एट पे, मतलब गैप लंबा हो गया। सेवेंटी टू के बाद कोई जिला बना ही नहीं, गैप लंबा हो गया नाइंटी एट तक, तो कम से कम दस बारह जिले तो बने ही होंगे इतने साल में यार। इनकी अध्यक्षता ने किया क्या, इनके आयोग ने क्या किया इतने साल तक, तो इनने दस जिले बना दिए। ठीक है, ये थोड़ा तरीका मैं अपने हिसाब से याद करता हूँ। आठ आठ से रिलेट कर लो, दस दस नए जिले बने। ये दसों के दस जिले अभी वर्तमान में अपने मध्य प्रदेश में नहीं है। इनमें से खाली चार जिले हैं जो अपने सॉरी इनमें से खाली चार जिले हैं, बाकी के छः जिले छत्तीसगढ़ में मिल चुके हैं। छः जिले आपके छत्तीसगढ़ में हैं, चार जिले एमपी में है अभी। तो वो चार जिलों को हमको पढ़ना है। कौन कौन से जिले हैं आपके? बड़वानी, श्योपुर, कटनी, चौथा है डिंडोरी। ठीक है, ये चार जिले उन्नीस सौ अंठानवे में आपके मध्य प्रदेश में, बाकी के छः जिले छत्तीसगढ़ में। कैसे याद रखोगे? बड़वानी, श्योपुर, कटनी, डिंडोरी। बड़वानी बना, बना मतलब बड़वानी मतलब बड़े, लगभग बड़ी संख्या में जिले बने। बड़वानी याद रहेगा तो बड़वानी, श्योपुर, कटनी, डिंडोरी आपको थोड़ा हल्का सा टच करना पड़ेगा। ठीक है, अपने माइंड में टच करना पड़ेगा। हम्म थोड़ा सा तो जुगाड़ लगाना पड़ेगा याद रखने के लिए, नहीं तो ऐसे तो याद रख नहीं पाओगे एग्जाम तक। ठीक है, अभी जो बना बड़वानी बना है, ये बना आ, किस जिले से अलग होकर बना है? जिससे अलग हुआ होगा वो तो एक जिला होगा। तो ये पश्चिमी निमाड़, जिसको हम खरगोन भी बोलते हैं, खरगोन से अलग होकर बना। श्योपुर मुरैना से अलग होकर बना। कटनी आपका जबलपुर से अलग होकर बना। और डिंडोरी आपका मंडला से अलग होकर बना। डिंडोरी में ड, मंडला में भी ड, ड से ड, ऐसे आपको ट्रिक बनाना पड़ेगा याद करने के लिए। ठीक है, मंडला से अलग होकर बना। अब तक यहाँ पर पिछली बार कितने जिले हो चुके थे? पैंतालीस जिले हो चुके थे। पैंतालीस और दस पचपन जिले यहाँ तक आपके हो चुके हैं उन्नीस सौ अंठानवे तक पचपन जिले यहाँ तक हो चुके हैं। ठीक है, अब पच्चीस मई उन्नीस सौ अंठानवे को दस जिले तो बना दिए। अब मैंने जब बोला था ना कि उन्नीस सौ बहत्तर के बाद जिले बने ही नहीं, इन्होंने क्या किया, क्या भारी संख्या में जिले बने इसमें। ठीक है, इस साल में बहुत ज़्यादा जिले बने इसमें, इसी साल में छः जिले और बने थे। ठीक है, छः जुलाई तारीख थोड़ा सा याद रखना, नाइनटीन नाइन्टी एट को सिंहदेव समिति, एक और समिति थी सिंहदेव समिति, ठीक है, उसकी सिफारिश पर छः जिले फिर बने। समिति का नाम क्या था? सिंहदेव समिति की सिफारिश पर छह जिले बने, जिनमें से तीन जिले अभी अपने वर्तमान मध्य प्रदेश में है और तीन जिले छत्तीसगढ़ में चले गए। ठीक है, कौन कौन से वो तीन जिले देख लेते हैं। हरदा, उमरिया, नीमच, ठीक है। हरदा ह से ह ह से हो बना होशंगाबाद। उमरा बना शहडोल से, उमरिया बना शहडोल से, और आपका नीमच बना मंदसौर से। नीमच किससे बना? मंदसौर से, ठीक है। ये तीन जिले बने नाइनटीन नाइंटी एट, मतलब टोटल नाइनटीन नाइंटी एट में कितने जिले बने? सोलह जिले बने, सोलह जिले बने, ठीक है। नाइनटीन नाइंटी एट में टोटल कितने जिले बने? सोलह जिले बने, ठीक है। जिसमें से नौ जिले आपके छत्तीसगढ़ में चले गए और बाकी के आपके सात जिले एमपी में है, जिसमें से चार जिले पच्चीस मई को बने, ये बड़वानी, श्योपुर, कटनी, डिंडोरी, और तीन जिले आपके छः जुलाई को बने, ठीक है। छः जुलाई को छः जिले बने, ये भी एक याद करने का तरीका है। छः जिले बने तो कौन से? जुलाई में, मई के बाद जून जुलाई, जुलाई में अगले महीने एक महीने को छोड़ के बन गए ये तीन जिले, ठीक है। यहाँ तक कितने जिले हो गए? पचपन, तो ये हो गए थे पचपन और छः कितने हो गए टोटल? यहाँ तक हो गए इकसठ जिले एमपी में कंप्लीट, ठीक है। अब थोड़ा सा ये याद रखो कि इकसठ जिले हो गए, ज़्यादा नहीं हो गए, तो थोड़ा सा कहीं ना कहीं आपके दिमाग में आ रहा होगा कि हाँ यहीं न यहीं कहीं पे छत्तीसगढ़ आपका अलग हो गया था, ठीक है। तो इकसठ जिले बन गए तो अब रुक जाओ, अब कोई सोचने वाली बात नहीं है। अब डायरेक्ट हमको पता है कि दो हज़ार में छत्तीसगढ़ अलग हो गया था, इतना सबको पता ही है लगभग, नहीं पता हो तो मैं बता ही रहा हूँ। अब यहाँ पर इकतीस अक्टूबर को, एक नवंबर दो हज़ार को हुआ था छत्तीसगढ़ अलग, ये सबको पता है, पर कैसे हुआ था वो थोड़ा सा देख लो। इकतीस अक्टूबर दो हज़ार को एक आयोग बना था, एक अधिनियम पारित हुआ था, एक अधिनियम पारित हुआ था, ठीक है। उसके तहत आपका एक नवंबर दो हज़ार को छत्तीसगढ़ अलग हो गया मध्य प्रदेश से, ठीक है। छत्तीसगढ़ में ऐसे शॉर्टकट में लिखता हूँ, कौन बड़ा है, छत्तीसगढ़ अलग हो गया मध्य प्रदेश से, ठीक है। ये कौन से संविधान संशोधन के तहत हुआ था छत्तीसगढ़ अलग? मध्य प्रदेश, जब मध्य प्रदेश का जो गठन हुआ था वो सातवें संविधान संशोधन के तहत हुआ था, ठीक है।
मध्य प्रदेश का जो गठन हुआ था वो मैं बताना भूल गया आपको वहाँ पर, वो सातवें संविधान संशोधन, सेवन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के तहत वो जो चौदह राज्य बने थे और छः यूनियन टेरिटरी बनी थी ना, सातवें संविधान संशोधन के तहत बने थे। और ये जो छत्तीसगढ़ जब अलग हुआ मध्य प्रदेश से दो हज़ार में, ये एट्टी फोर्थ कौन से एट्टी फोर्थ संविधान संशोधन के तहत अलग हुआ, एट्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के तहत छत्तीसगढ़ अलग हुआ था। अब यहाँ पर जब छत्तीसगढ़ बना तो अपने पास कितने जिले थे? इकसठ जिले थे मध्य प्रदेश में, जिसमें से सोलह जिले आपके छत्तीसगढ़ के पास चले गए। ठीक है, तो मध्य प्रदेश में कितने बचे वापस? पैंतालीस जिले मध्य प्रदेश के पास बचे वापस से। अब पैंतालीस जिले अपने पास है दो हज़ार नवंबर दो हज़ार तक। ठीक है, अब आप देखना, इसके बाद तो ट्रिक देखना, पंद्रह अगस्त दो हज़ार तीन, सीधे पंद्रह अगस्त दो हज़ार तीन पे बात आती है, दो हज़ार के बाद। ठीक है, माहौल तो ठंडा हो गया था, अब दो साल बाद, तीन साल बाद बात आती है। पीछे क्या लिखा हो? तीन। अब यहाँ पर तीन नए जिले बने, कौन कौन से बने? अशोकनगर, अ से अशोकनगर, अ से अनूपपुर, बुरहानपुर। अ से अशोकनगर, अ से अनूपपुर, पुर से बुरहानपुर, ये तीनों जिले याद रह जाएंगे। ठीक है, तरीका बता दिया मैंने। अब अशोकनगर किससे अलग होकर बना? गुना से। ये पूछा जाता है कि अशोकनगर किस जिले से अलग होकर बना, अशोकनगर कौन से नंबर का जिला है मध्य प्रदेश में, कौन से नंबर पे बना, ये भी याद रखना। तो पैंतालीस जिले तो बन चुके थे, ये कौन सा नंबर था? छियालीसवां, सैंतालीसवां, अड़तालीसवां। ठीक है, ये गुना से अलग होकर बना। अनूपपुर शहडोल से अलग होकर बना। ठीक है, इसके पहले भी आपका एक शहडोल से अलग होकर बना था जिला, याद होगा आपको। इसके पहले भी एक जिला बना था जो शहडोल से ही अलग होकर बना था, उमरिया। ठीक है, उमरिया से मतलब शहडोल से उमरिया भी बना और आपका गुना भी, सॉरी शहडोल से आपका उमरिया भी बना है और शहडोल से आपका अनूपपुर भी बना है। ठीक है, दो जिले बने हैं शहडोल से। ठीक है, और बुरहानपुर आपका बना खंडवा से।
ये जब आपको इजी लगेगा जब आप मध्य प्रदेश का जो मैप है उस मैप से समझेंगे। बुरहानपुर खंडवा पास है तो समझ जाना, अंदाजा लग जाए, जजमेंट लग जाए कि हाँ यार ये बुरहानपुर खंडवा से ही बना होगा, अनूपपुर शहडोल से ही बना होगा, गुना अशोकनगर से ही बना होगा, भोपाल सीहोर से ही बना होगा। ये जब आप मैप में देखेंगे ना, हमारी मैं लिंक में एक वीडियो डाल दूंगा, मैंने समझाया है मध्य प्रदेश का पूरा मैप, मैंने समझाया है कि कौन सा जिला कहाँ पर है और कैसे याद रखना है, तरीका बताया मैंने। मैं उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप जाके वो वीडियो भी देख लेना इसको देखने से पहले, ठीक है। तो आपको एक ओवरऑल आइडिया हो जाएगा कि आपको कैसे क्या मेंटेन करना है, ठीक है। अब सत्रह मई दो हज़ार आठ पे आती है बात, तीन हो गए, सत्रह तारीख थोड़ा सा याद रखना, दो हज़ार आठ कोई बड़ी बात नहीं है। सर पंद्रह के बाद सत्रह अगस्त के बाद सीधा मई याद रख लो, थोड़ा सा जजमेंट बनाना पड़ेगा आपको कैसे भी करके। सत्रह मई दो हज़ार आठ, आठ आठ किसका आ, मतलब आठ है, यहाँ पर तीन जिला, आठ में खाली एक जिला बना है, ठीक है। वो कौन सा बना है, फोर्टी नाइन्थ जिला कौन सा था, अलीराजपुर। किससे होके बना हुआ है, बना है अलग, झाबुआ से। जब मैप देख लोगे ना आप तो आपको सब समझ में आ जाएगा ये कैसे बना और कैसे मतलब इतना याद रह जाता है। आप मैप समझ लोगे, हाँ ये जगह वहाँ पर है, हाँ ये नदी वहाँ से निकली होगी, ये सब, वो आपको जो मैप है वो पूरा मध्य प्रदेश पढ़ने में काम आएगा। तो एक बार आप वो वीडियो जरूर जाके देखना, मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा, तो आप वहाँ से जाके देख लेना, ठीक है। दो हज़ार आठ में एक जिला बना दिया आपने अलीराजपुर। अब दो हज़ार आठ में वापस से आपको जिले बनाने, एक और जिला बनेगा, ठीक है। चौबीस मई दो हज़ार आठ को फोर्टी नाइन तक यहाँ पे जिले हो गए, अड़तालीस जिले, उनपचास, ये पचासवां जिला, पचास, इक्यावन, बावन, ये पीछे पीछे के जिले आपको तारीख सही याद रखने हैं। कभी भी कोई भी एग्जाम उठा के पूछ लेगा पचासवां जिला कौन सा है, किससे अलग होके बना है, ठीक है। तो पचासवां जिला है जो है सिंगरौली, किससे अलग होके बना है, सीधी से अलग होके बना है, ठीक है। दो हज़ार आठ में से दो जिले बने, कैसे याद रखोगे आप, आठ आठ किसका घन मूल है, दो का, ठीक है। तो आठ में दो जिले बने, तारीख अलग अलग है, ठीक है। अलीराजपुर सिंगरौली, अलीराजपुर पहले अलीराजपुर पहले बनाए, सिंगरौली आपका बाद में बनाए। अब थोड़ा सा यही समझा देता हूँ, खत्म हो गया लगभग अपना चैप्टर, दो तीन लाइनें और है। सोलह अगस्त, पंद्रह अगस्त तो हो गया था, अब सीधा आएंगे सोलह अगस्त, यहाँ तेरह था, तीन था, अब आएगा तेरह।
ठीक है, अब लेटेस्ट लगभग लगभग हम आ गए हैं। तो इक्यावनवां जिला कौन सा बना था? आगर मालवा। किससे अलग होकर बना था? शाजापुर से। ठीक है, मैं भी शाजापुर साइड का ही हूँ तो मुझे ये पता है, तो मेरे लिए इजी है। जो जिस ज़िले का है उसको उस ज़िले का पढ़ना इजी है लगभग, मैं तो ये समझता हूँ। ठीक है, सोलह अगस्त दो हज़ार तेरह को आगर मालवा बना था इक्यावनवां जिला। उसके बाद एक अक्टूबर दो हज़ार अट्ठारह बावनवां जिला, जो आखिरी जिला है, था निवाड़ी। ये मध्य प्रदेश का सबसे छोटा जिला है वर्तमान में। ठीक है, निवाड़ी किससे अलग होकर बना? टीकमगढ़ से। आप मैं मैप में आपको समझाऊंगा टीकमगढ़ के पास निवाड़ी कहाँ है। कुछ कुछ मैप में निवाड़ी को शो नहीं करते हैं अभी भी, तो आप मेरा मैप जाके देखिए, जिस वीडियो के बारे में बता रहा था वहाँ पे देखना, सब यहाँ पर मैं बताऊंगा। और ये अभी तक का सबसे छोटा ज़िला है निवाड़ी, ठीक है, मध्य प्रदेश का। और अलीराजपुर मध्य प्रदेश का सबसे अशिक्षित ज़िला, इलिटरेट ज़िला माना जाता है। इवन भारत का भी सबसे अशिक्षित ज़िला अलीराजपुर को ही माना जाता है। ठीक है, इसी तरह हमने देखा कि मध्य प्रदेश का गठन कैसे हुआ, कौन कौन से ज़िले कैसे बने, कैसे इसका इतिहास है। थोड़ा सा मैं आपको हिस्ट्री में लेके गया था, थोड़ा सा बोरिंग था वो वो इतना उतना बोरिंग था, मुझे भी थोड़ा बोरिंग लगता है, पर थोड़ा समझना हमारे लिए ज़रूरी है। इसी तरह वर्तमान में अपने मध्य प्रदेश में बावन ही ज़िले हैं। ठीक है, अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। इसी तरह मैं आपको वीडियो डालता रहूँगा आपके लिए चैनल पे। और कुछ दिन से मैं वीडियो नहीं डाल पा रहा था, उसके लिए मैं थोड़ा क्षमा चाहूँगा, वो कुछ कारण से मैं नहीं डाल नहीं डाल पा रहा था। और अब इस चैनल पे मैं आपको सेल्फ डेवलपमेंट, मतलब यानी पढ़ाई के साथ साथ थोड़ा सा शरीर का भी ध्यान रखना है, वो भी मैं आपको उस तरह की वीडियो डालूंगा। जल्द ही मैं उसकी भी तैयारी कर रहा हूँ, तो आप बने रहिए हमारे चैनल के साथ और लाइक शेयर आपका प्यार हमें चैनल को दीजिए। चैनल को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना प्लीज़ मत भूलिएगा। ठीक है, अगर मेरी मेहनत पसंद आई तो ज़रूर सपोर्ट कीजिएगा मेरे चैनल को।